नमस्कार, Bihar Tak में आपका स्वागत है और मैं हूं सुजीत। RJD के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह दिल्ली अभी तक नहीं जा पाए हैं, क्योंकि कल उनकी ट्रेन छूट गई, आज वो प्लेन नहीं पकड़ पाए। खबर थी कि दोपहर ढाई बजे की प्लेन से वो दिल्ली जाएंगे, लेकिन वो दिल्ली नहीं जा सके। सवाल उठता है कि क्या जगदानंद सिंह नाराज हैं, क्योंकि 2 अक्टूबर को जिस दिन गांधी जयंती थी उसी दिन उनके बेटे और मंत्री, कृषि मंत्री रहे Sudhakar Singh ने इस्तीफा दिया था और इस्तीफे की खबर खुद जगदानंद सिंह ने बताई थी मीडिया को कि कुछ पाने के लिए बलिदान देना पड़ता है, त्याग करना पड़ता है। और उसके बाद से वो RJD कार्यालय नहीं गए। हालांकि इस बीच 5 अक्टूबर तक तो कार्यालय बंद था दुर्गा पूजा की वजह से। कल एक कार्यालय जरूर खुला था, लेकिन जगदानंद सिंह अपने पैतृक गांव में ही थे, रामगढ़ के, और वहीं से ट्रेन उनको पकड़ना था, राजधानी ट्रेन मुगलसराय से, लेकिन वो ट्रेन नहीं पकड़ पाए। आज खबर आई कि वो प्लेन से दिल्ली जाएंगे, लेकिन प्लेन भी पकड़ने की सूचना नहीं है। तो ऐसे में माना जा रहा है कि जगदानंद सिंह नाराज हैं। उनकी नाराजगी की वजह क्या हो सकती है, क्योंकि उनके पुत्र Sudhakar Singh ने जब इस्तीफा दिया तो वो RJD कार्यालय में ही बैठ के बैठे हुए थे और का, RJD कार्यालय में ही उन्होंने मीडिया को ब्रीफ भी किया था। तो आखिर बात क्या हो गई कि वो नाराज हो गए? उनके नाराजगी के पीछे की वजह क्या है, ये समझने की जरूरत है, क्योंकि जगदानंद सिंह और lalu prasad yadav का रिश्ता काफी पुराना है। तमाम मुश्किलें आई RJD के साथ, लेकिन जगदानंद सिंह ने कभी RJD का साथ नहीं छोड़ा, हमेशा चट्टान की तरह खड़े रहे। प्रदेश अध्यक्ष बने तो पार्टी को एक अनुशासित दायरे में लाने की पूरी कोशिश की और उसमें काफी हद तक वो सफल भी रहे। एक टर्म उनका पूरा हुआ, उस बीच में भी कई बार इस्तीफे की खबर आई, खासतौर पर जब lalu prasad yadav के बेटे, बड़े बेटे तेज प्रताप को लेकर बयानबाजी जब हुई थी, इस बार फिर चुनाव हुआ और फिर से, हालांकि वो अध्यक्ष दोबारा नहीं बनना चाहते थे, लेकिन lalu prasad yadav के दबाव पर दोबारा वो अध्यक्ष भी बनना उन्होंने स्वीकार किया। अभी हाल ही में बने थे। तो फिर आखिर क्या वजह है कि जगदानंद सिंह नाराज हैं? जगदानंद सिंह की नाराजगी lalu prasad yadav या RJD से उतनी नहीं है जितनी ज़्यादा nitish kuamr और जेडीयू से है। उनके बेटे जब Sudhakar Singh जब कृषि मंत्री बने तो उन्होंने लगातार बयान दिया सरकार के कामकाज को लेकर, कृषि विभाग में भ्रष्टाचार को लेकर, तो उसको लेकर nitish kuamr नाराज हुए और यही वजह रही कि उनसे इस्तीफा भी ले लिया गया। इस्तीफा, जैसा कि खुद Sudhakar Singh ने बताया कि lalu prasad yadav के कहने पर ही उन्होंने इस्तीफा दिया, हालांकि वो मंत्री भी बने थे lalu prasad yadav के कहने पर ही। तो फिर ये नाराजगी किस बात को लेकर है, ये एक बड़ा सवाल उभर के आ रहा है। जगदानंद सिंह सब कुछ सह सकते हैं लेकिन अपमान नहीं सहते हैं। उनका एक बयान आया था Sudhakar Singh के इस्तीफा देने से पहले कि 2023 में Tejashwi Yadav बिहार के मुख्यमंत्री बन जाएंगे। उसको लेकर जो जेडीयू की तरफ से जो वरिष्ठ नेताओं ने बयान दिया, उससे जगदानंद सिंह काफी आहत हुए और उसके बाद उनके बेटे का इस्तीफा भी हो गया। तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं उनके, उनको लगता है, हालांकि ठीक है RJD के लिए या lalu prasad yadav के लिए nitish kuamr से संबंध बनाए रखना बनिस्बत जगदानंद से ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि उनका लक्ष्य 2024 का लोकसभा चुनाव तो है ही, तेजस्वी को, Tejashwi Yadav को मुख्यमंत्री के तौर पर स्थापित करने का भी है। जगदानंद सिंह, हालांकि लोग कह रहे हैं कि बेटे के इस्तीफे से वो दुखी हैं या नाराज, दुखी हो सकते हैं, नाराजगी अगर उस, उसके इस्तीफे से है ऐसा लगता नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि 2010 में Sudhakar Singh बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ रहे थे और जगदानंद सिंह ने अपने बेटे को, मतलब RJD के उम्मीदवार को समर्थन देकर अपने बेटे को हराया था। तो ऐसी परिस्थिति में यह कहा नहीं जा सकता है कि Sudhakar Singh के इस्तीफे से वो आहत हैं। ये बात हो सकती है, ये बात दिल में जरूर एक पिता के हो सकती है पुत्र को लेकर, जैसे lalu prasad yadav के दिल में है कि मेरा बेटा मुख्यमंत्री बने, उसी तरह से जगदानंद सिंह के अंदर भी अपने बेटे को लेकर ये लालसा हो सकती है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन जो बयानबाजी हुई उसको लेकर वो खफा जरूर हैं और ख़ास तौर पर जो नेतृत्व है RJD का, उसकी तरफ से कोई इस तरह का सपोर्ट ना मिलना, वो भी एक उनको आहत कर रहा होगा। अब देखिए, 2015 में भी जेडीयू और RJD एक साथ थे और उस समय रघुवंश प्रसाद सिंह खुलकर nitish kuamr के खिलाफ बयान देते थे, lalu prasad yadav चाह कर भी नहीं रोक पाते थे। लेकिन तब की परिस्थिति और थी और आज की परिस्थिति और है। nitish kuamr और जगदानंद सिंह का जो संबंध है वो काफ़ी पुराना है। पहले तो काफ़ी मधुर संबंध हुआ करते थे जब दोनों एक ही दल में थे, दोनों एक ही साथ विधायक भी बने 1985 में। 1990 में जगदानंद सिंह मंत्री बने, सिंचाई मंत्री, lalu prasad yadav के मंत्रिमंडल में। और nitish kuamr तब तक लोकसभा में चले गए थे नवासी में और वहां मंत्री भी बने। लेकिन जब चौरानवे में nitish kuamr lalu prasad yadav से अलग हुए, अलग समता पार्टी बनाई, उसके बाद से जगदानंद सिंह से वो पहले वाले संबंध नहीं रहे। 36 का आंकड़ा एक लगातार बनता रहा उन, उन दोनों के बीच में। कभी थे, कभी उनके मधुर संबंध थे, दोनों के घर भी अगल बगल में हुआ करते थे, लेकिन अब जो स्थिति परिस्थिति है वो वैसी नहीं है। जगदानंद सिंह के बयानों को आप देखेंगे तो वो कभी भी नहीं चाहते थे कि जेडीयू के साथ RJD गठबंधन करे, गठजोड़ करे और सरकार बनाए। वो हमेशा जेडीयू के खिलाफ या nitish kuamr के खिलाफ बयान देते रहे हैं, उनके कामकाज को लेकर टिप्पणियां करते रहे हैं और हम कह सकते हैं कि आलोचक, बड़े आलोचक रहे हैं उनके जगदानंद सिंह। तो ये जो बात है कि 2 अक्टूबर को Sudhakar Singh ने इस्तीफा दिया और गांधी जयंती के दिन, और उसी दिन RJD के कार्यालय में ही जगदानंद सिंह ने मीडिया को बताया भी कि कुछ पाने के लिए त्याग करना पड़ता है, बलिदान देना पड़ता है, इस तरह का बयान उन्होंने दिया। और उसके बाद से वो कार्यालय गए नहीं हैं। हालांकि कार्यालय बंद था दुर्गा पूजा के लिए, कल एक जरूर खुला था, आज भी खुला है, लेकिन जगदानंद सिंह को दिल्ली जाना था, लोग समझ रहे थे वो दिल्ली जाएंगे इसलिए नहीं आ पा रहे हैं। लेकिन जब ट्रेन और प्लेन दोनों छूट जाए तो ये मान के चलना चाहिए कि स्थिति परिस्थिति अनुकूल नहीं है। अब lalu prasad yadav पर, क्योंकि lalu prasad yadav कई बार जगदानंद सिंह को मना चुके हैं और सारा दारोमदार उन्हीं पे है कि कैसे उनको फिर से, क्योंकि जगदानंद सिंह का रहना अभी पार्टी के लिए, खासतौर पर RJD के लिए काफ़ी मायने रखता है, क्योंकि एक तरीके, एक तौर तरीका उन्होंने पार्टी के लिए बनाया है। तो निश्चित तौर पर lalu prasad yadav भी नहीं चाहेंगे कि जगदानंद सिंह इस तरह से छोड़ कर जाएं, पर जगदा बाबू जो हैं वो किसी का फ़ोन उठा नहीं रहे हैं और किसी से बातचीत भी नहीं कर रहे हैं। पार्टी के कार्यकर्ता, नेता, प्रवक्ता तमाम लोग कोशिश कर रहे हैं। अब देखिए इसका अंत क्या आता है, वो दिल्ली जाते हैं कि नहीं जाते हैं। दिल्ली जाएंगे तो lalu prasad yadav से उनकी मुलाकात होगी, बहुत सारी जो गलतफहमियां हैं, जो नाराज़गी है वो दूर हो सकती है। लेकिन अगर नहीं जाते हैं तो ऐसे में एक नई राजनीतिक परिस्थिति आ, हम कह सकते हैं कि बनने की तरफ है ये सारा मामला। अब सब कुछ डिपेंड करता है RJD अध्यक्ष lalu prasad yadav पर कि उनको मना पाते हैं या नहीं। अभी के लिए इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।